साथियों नमस्कार, मैं Satya Narayan Singh, केंद्रीय विद्यालय का शिक्षक, आज आपके सामने कक्षा 9 की पाठ्यपुस्तक एन सी ई आर टी क्षितिज के पाठ दो बैलों की कथा के प्रश्नोत्तर के साथ प्रस्तुत हुआ हूँ। आइए शुरू करते हैं। दो बैलों की कथा ये प्रेमचंद की एक ऐसी लोकप्रिय कहानी है जिसमें बैलों के माध्यम से जो तात्कालिक समाज है उसका वर्णन किया है उन्होंने। तो आज हम प्रश्नोत्तर करेंगे। तो सबसे पहला प्रश्न जो हमारे सामने है वो ये है कि कांजी हाउस में कैद पशुओं की हाजिरी क्यों ली जाती होगी। हाजिरी का एक नियम है और ये बहुत पुराना है। जिस प्रकार से दफ्तरों में या दूसरी जगहों में लोगों की अटेंडेंस ली जाती है, हाजिरी ली जाती है, उसी तरह से जब कांजी हाउस में वो पशु बंद किए जाते हैं जो किसी दूसरे व्यक्तियों का नुकसान कर रहे होते हैं, तो ऐसे में उनके मालिक का पता नहीं हो होता और लोग शिकायत नहीं कर पाते कि हम किससे जाके शिकायत करें। तो वो एक सामूहिक व्यवस्था होती थी कि ऐसे के लिए एक सरकारी बाड़ा होता था, वहाँ पे उनको ले जाके डाल दिया जाता था। और चूँकि अब ये जिम्मेदारी वहाँ पे जो निगरानी कर रहा था होता है उस व्यक्ति की हो जाती है कि उसे उनकी संख्या के बारे में या उनकी स्थिति के बारे में अपने अधिकारी को रिपोर्ट करनी होती थी। तो उनकी क्या स्थिति है, कहीं वो भाग तो नहीं गए, तो इस सब चीज़ के लिए उनकी हाजिरी ली जाती होगी। अभी अगला प्रश्न देखते हैं। छोटी बच्ची को बैलों के प्रति प्रेम क्यों उमड़ आया? अगर इस प्रश्न पे बात करें तो छोटी बच्ची की माँ नहीं थी, उसकी सौतेली माँ उसे बहुत सताती थी और पिता का भी बहुत ज़्यादा लगाव था, ऐसा नहीं कह सकते। तो ऐसे में और बैलों की स्थिति क्या थी कि बैलों की स्थिति ये थी कि वो भी अपने अपने मालिक से दूर थे और अपने मालिक से दूर होने के कारण वो गया के घर में गया उनसे काम कराता था, लेकिन उस तरह से जैसे वो अपने बैलों की देखभाल करता था उस तरह से उनकी देखभाल नहीं करता था। तो ये स्थिति थी कि दोनों की कमोवेश स्थिति एक जैसी थी, बैलों की भी और छोटी लड़की की भी, क्योंकि उनकी भी माँ नहीं थी और वो भी अपने मालिक से दूर थे। उसका भी घर वाले बहुत उचित ख्याल नहीं रखते थे सौतेली माँ, और वहाँ भी गया भी उनका सही ढंग से ख्याल नहीं रखता था। तो इस कारण से दोनों की स्थिति एक होने के कारण छोटी बच्ची के मन में स्वाभाविक रूप से बैलों के प्रति प्रेम उमड़ आया।
अगला प्रश्न देखते हैं कि कहानी में बैलों के माध्यम से कौन-कौन से नीति विषयक मूल्य उभर कर सामने आए। कहानी में बैलों के माध्यम से कौन-कौन से नीति विषयक मूल्य उभर कर सामने आए हैं। तो जो नीति विषयक मूल्य हैं कि सबसे पहली चीज़ कि आपस में भाईचारा होना चाहिए, और जब भाईचारा हो का होता है तो जीवन आसान हो जाता है। समाज एक ऐसी प्रक्रिया है जहाँ पे एक दूसरे का सहयोग करके लोग बेहतर ढंग से सभी चीज़ों को कर सकते हैं और एक खुशहाल जीवन व्यतीत कर सकते हैं। दूसरा कह सकते हैं कि पशुओं के प्रति प्रेम भाव होना चाहिए कि पशुओं के प्रति अगर प्रेम भाव होगा तो हमें एक वैसे भी मनुष्य जो है सामाजिक प्राणी है और सभी जीवों के प्रति और प्रकृति के सभी तत्वों के प्रति उसके मन में दया भाव होना चाहिए, और बैल भी उनमें से एक है, या कह सकते हैं कि पशु भी उसमें से एक है, तो उनके प्रति भी जो है हमारा जो रुख होना चाहिए वो बहुत ही उदार होना चाहिए और हमें उनका ख्याल रखना चाहिए। और एक और बात जो समझ में आती है कि स्वतंत्रता बहुत बड़ी चीज़ है। अभी अगर आप स्वतंत्र हैं और इस तरह से उसमें लोगों के का जो अभी माहौल है उसमें आप अपने किसी भी काम के लिए स्वतंत्र हैं, तो अगर आपको परतंत्रता पता है तो आप स्वतंत्रता का मूल्य बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। लेकिन आप जिस तरह से आज़ाद भारत में सांस ले रहे हैं उसमें थोड़ा सा मुश्किल है इस बात को समझना। खैर, अगर आप एक पक्षी को देखते हैं कि वो पिंजड़े में कैद होता है तो उसके बाद जब उसकी उड़ान आप बाहर देखते हैं तो आप समझ सकते हैं कि स्वतंत्रता का मूल्य उसके लिए कहीं ज़्यादा हो जो परतंत्रता को समझ सकता है। तो स्वतंत्रता सभी के लिए आवश्यक है और सबके लिए इसकी रक्षा की जानी चाहिए और प्रत्येक व्यक्ति और प्रत्येक जीव को स्वतंत्र रहने का अधिकार है। एक और बात जो समझ में आती है इस प्रश्न में कि आपस में सहयोग की भावना होनी चाहिए। जिस हीरा मोती के माध्यम से हम देखते हैं कि एक दूसरे का सहयोग करते रहें और वो सोचते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा भार उन पर पड़े, तो आपस में सहयोग की भावना होनी चाहिए। और उस समय की बात करें तो नारी एक हमारे समाज में हमेशा से जो है सबसे महत्वपूर्ण घटक है और हमें उसका सम्मान करना चाहिए। प्रेमचंद की इस कहानी में भी इस बात को कहा गया है कि हमें नारियों का सम्मान करना चाहिए। एक और बात समझ में आती है दो बैलों की कथा में उस घटनाक्रम के माध्यम से कि हमें निहत्थे शत्रु पर वार नहीं करना चाहिए। जब मोती ने कहा कि ये जो है भैया इसको गिरा देते हैं मार के भी, तो वो पीठ दिखा के भाग रहा है और निहत्था है, तो हमें उस पर वार नहीं करना चाहिए। तो अगला प्रश्न है कि प्रस्तुत कहानी में प्रेमचंद ने गधे की किन स्वभावगत विशेषताओं के आधार पर उसके प्रति रूढ़ अर्थ मूर्ख का प्रयोग न कर किस नए अर्थ की ओर संकेत किया है। यानी गधे की जो स्वभावगत विशेषता है उसके आधार पर मूढ़ नहीं कहा, मूर्ख नहीं कहा, कहा गया है, मूर्ख का प्रयोग न कर नए अर्थ का संकेत किया है।
प्रेमचंद ने कहानी में गधे को मूर्ख नहीं कहा, बल्कि इन्हें ऋषि मुनियों के आधार पे जो है से तुलना की है कि ऋषि मुनियों के जितने भी गुण होते हैं उसमें गधे में वो पराकाष्ठा पे पहुंच सकते हैं। ऋषियों में सहिष्णुता होती है, सहन करने की भावना होती है, प्रतिरोध नहीं करते किसी बात को लेकर के। तो ये सारे गुण कमोवेश गधे में भी पाए जाते हैं। इस आधार पे प्रेमचंद ने उन्हें कह दिया है कि जो है ये महान प्राणी है ऋषि मुनियों की तरह, और हमें जो है इनके सद्गुणों के आधार पे इनका जो है आदर करना चाहिए। अगला प्रश्न है कि किन घटनाओं से पता चलता है कि हीरा और मोती में गहरी दोस्ती थी। प्रेमचंद की अगर आप ये कहानी पढ़ेंगे तो शुरू से आपको पता चलेगा कि दो हीरा और मोती के बीच में जो है गहरी मित्रता थी। वो एक साथ ही नाद में मुंह डालते, एक साथ ही हटा लेते, जब चलते साथ साथ में तो कोशिश करते कि ज़्यादा से ज़्यादा भार उन पर पड़े, और शाम के समय मूक भाषा में एक दूसरे से बात करते, एक दूसरे को चूमते चाटते, और किसी भी परिस्थिति में वो अकेले रहना नहीं पसंद नहीं कर सकते थे, क्योंकि जब मोती दीवार गिरा सकता गिरा देता है कांजी हाउस की तो वह भाग सकता था, लेकिन वो भागा नहीं कि नहीं हीरा है तो हम नहीं जाएंगे। तो आप पूरी कहानी को देखेंगे तो जिस तरह का घटनाक्रम है, जब उसने मारा हीरा को तो मोती ने कहा कि इसको यहीं पे जो है गिरा के मार देते हैं गया को, लेकिन ये सब घटनाओं को देखते हुए लगता है कि उनके बीच में बहुत ही गहरी दोस्ती थी। औरत जात पर सींग चलाना मना है या भूल जाते हो, यह अगला प्रश्न है कि लेकिन औरत जात पर सींग चलाना मना है या भूल जाते हो, हीरा के इस कथन के माध्यम से स्त्री के प्रति प्रेमचंद के दृष्टिकोण को स्पष्ट कीजिए। मैंने पहले ही कहा कि ये हमारा पुरुष प्रधान समाज है, लेकिन स्त्रियां एक महत्वपूर्ण घटक है, नारी एक महत्वपूर्ण घटक है, क्योंकि वही सबको जीवन देती है। प्रसाद ने भी कहा एक जगह कि नारी तुम केवल श्रद्धा हो, विश्वास रजत न पत्तल में, पीयूष स्रोत से बहा करो जीवन के सुंदर समतल में। तो हम कह सकते हैं कि नारी एक महत्वपूर्ण घटक है समाज में, और उस तत् उस समय के समाज में भी स्त्रियों पे हाथ उठाना मना था, और वर्तमान समय में भी देखें तो स्त्रियों के प्रति हमें सम्मान का भाव होना चाहता होना चाहिए हमारे मन में। और यही चीज़ जो है कहानी में भी उभर के आई है कि हीरा मोती के माध्यम से प्रेमचंद ने ये कथन कहा है कि स्त्रियों पे जो है हाथ उठाना या उनको सज़ा देना या किसी तरह से प्रताड़ना उनके खिलाफ मना है। तो उसको इसका हमेशा अपने व्यक्तिगत जीवन में भी नारी के प्रति हमारे मन में सम्मान का भाव होना चाहिए।
अगला प्रश्न है, किसान जीवन वाले समाज में पशु और मनुष्य के आपसी संबंधों को कहानी में किस तरह व्यक्त किया गया है? किसान जीवन वाले समाज में पशु और मनुष्य के आपसी संबंधों को कहानी में किस तरह से व्यक्त किया गया है? तो आप जानते हैं कि अभी की जो खेती है वो यंत्र पे आधारित है कि आप खेती करना है तो ट्रैक्टर है या दूसरे साधन जिसके माध्यम से आप खेती करते हैं। लेकिन उस समय की कल्पना कीजिए कि जब इस तरह के यंत्र नहीं होते थे और बैल और किसान एक दूसरे के अभिन्न साथी होते थे, क्योंकि खेती तभी होगी जब बैल होंगे, क्योंकि खेत की जुताई उन्हीं के माध्यम से हो सकती है। तो एक दूसरे के, एक दूसरे पे कह सकते हैं कि वो सीधे सीधे निर्भर करते हैं कि अगर आपके पास बढ़िया बैल हैं तो आपकी खेती अच्छी होगी, आपके पास बैल नहीं है तो खेती फिर आपके लिए मुश्किल है और इसी के साथ कह सकते हैं जीवन निर्वाह भी मुश्किल है। अब रही बात हीरा मोती और झूरी की, तो झूरी अपने बैलों को बहुत प्रेम करता था और वो उन्हें अपने जान से ज़्यादा चाहता था, उनके ऊपर अपना पूरा प्रेम निछावर करता था। और बैल भी जो है अपने मालिक को बहुत पसंद करते थे कि मतलब दिन भर काम करने के बाद अगर झूरी उन पे हाथ फेर देता था तो वो उतने से ही प्रसन्न हो जाते थे। बैलों में एक तरह से मतलब जानवरों में एक तरह से अपने मालिकों के प्रति आत्मीयता होती है। आप ऐसे भी देखिए जो है, आप किसी को जानवर को रोटी देते हैं तो वो आप उसका उसके मन में आपके लिए एक अलग सा भाव हो जाता है और वो बहुत आपको कहने सुनने की या मूक अभिव्यक्ति जैसे बोलते हैं कि वो दिखाई पड़ती है, को जहाँ जाएंगे तो आपको देख लेगा तो आपके पीछे पीछे लोग कुत्ता पालते हैं किस टाइप से, तो आप इस तरह से देखते हैं। लेकिन किसान की बात जो तक है कि वो उसकी गाय, उसके बैल, उसके जो इस तरह के जानवर होते हैं उनसे उनका बहुत लगाव होता था और इन जानवरों का भी अपने मालिकों के प्रति बहुत लगाव होता है और वो उनकी जी जान से सेवा करते हैं, जब तक जीवित रहते हैं तब तक उसका जो है वो ख्याल रखते हैं। अगला प्रश्न है, इतना तो हो ही गया कि नौ दस प्राणियों की जान बच गई, वे सब तो आशीर्वाद देंगे। मोती के इस कथन के आलोक में उसकी विशेषताएं बताइए। तो मोती एक स्वभाव से उग्र प्राणी था और वो अत्याचार सहन नहीं करता था। स्वभाव में उग्रता जरूर थी, रोष जरूर था, क्रोध बहुत जल्दी आ जाता था, लेकिन अत्याचार बर्दाश्त नहीं कर सकता था। और आप कहानी में जगह जगह पे इस तरह की बात देख सकते हैं। और वही जब कांजी हाउस में वो उसने गधों को भी ठेल ठेल के बाहर कर दिया बाउंड्री से, दीवार से, तो हीरा ने कहा कि आप भाग जाओ, तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, हम आपको अकेले छोड़ के नहीं जा सकते हैं। तो कहे कि मार पड़ेगी, तो कहे वो ठीक है, लेकिन कम से कम नौ दस प्राणियों की जान बच गई, इसका आशीर्वाद तो मिलेगा। तो ये कह सकते हैं कि मोती जो है ख्याल करता था प्राणियों का, जीवों का, और उनके उसके मन में दया भाव था।
अगला प्रश्न है, आशय स्पष्ट कीजिए कि अवश्य ही उनमें कोई ऐसी गुप्त शक्ति थी जिसमें जीवों की श्रेष्ठता का दावा करने वाला मनुष्य वंचित है। कि कह रहे हैं कि बैलों में ज़रूर गुप्त शक्ति ऐसी थी जिससे कि हम मनुष्य जो श्रेष्ठता का दावा करते हैं हम उनसे वंचित थे। एक दूसरे के कह सकते हैं हीरा मोती के संदर्भ में देखते हैं तो एक दूसरे के मौन भाषा को भी समझ लेते थे, मुख भाषा को समझ लेते थे, एक साथ नाद में मुंह डालते, एक साथ हटा लेते हैं। जो भी बात होती वो मौन में एक दूसरे के इशारों को, एक दूसरे के भावों को समझ लेते थे। तो इतनी आत्मीयता जब हो कि अगर आप किसी के मौन को भी समझ सके तो मुझे लगता है कि इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता है कि आप शब्दों को तो पूरी दुनिया समझती है, अगर आप मौन को समझ सकें तो ये सबसे बेहतर है। और हीरा मोती की इस कहानी में एक दूसरे को मौन, एक दूसरे का मौन वो बेहतर ढंग से समझ सकते थे। और जानवरों में एक ऐसी गुप्त शक्ति होती भी है कि वो स्थिति देख के पूर्वाभास हो जाता है उन्हें और वो बेहतर ढंग से जो है रिएक्ट कर पाते, प्रतिक्रिया कर पाते हैं। तो वो बिना बोले ही एक दूसरे के मनों के भावों को, मन के भावों को आपस में समझ लेते हैं। अगला है इसी में आशय स्पष्ट करना है कि उस एक रोटी से उनकी भूख तो क्या शांत होती, पर उन दोनों के हृदय को मानो भोजन मिल गया। तो छोटी लड़की जब सब सो जाते थे तो आती थी दो रोटी लेकर के और दोनों बैलों के मुंह में डाल देती थी। तो वो वो चूँकि प्रेम की रोटी है, वो वैसा भोजन नहीं है कि आपको दे दिया आपने खा लिया, वो प्रेम। और सबसे बड़ा दुनिया में जो महत्वपूर्ण कारक है वो जो है प्रेम ही है। तो छोटी लड़की का बैलों के प्रति जो है भाव और बैलों का भी छोटी लड़की के प्रति भाव, ये जिसकी चर्चा मैं पहले भी कर चुका हूँ कि दोनों की स्थितियाँ एक जैसी थी और शायद यही कारण है कि आपस में जो है उनमें भाव ज़्यादा प्रबल हो गए। और जब एक स्थिति वाले या एक जैसी सिचुएशन वाले, एक जैसे परिवेश वाले प्राणी आपस में जब मिलते हैं तो उनके बीच घनिष्ठता कुछ ज़्यादा ही हो जाती है। यही कारण बैलों और छोटी बच्ची के बीच में कमोबेश स्थितियाँ एक जैसी थी और प्रेम की रोटी थी, प्रेम करने वाला था, जिससे उनका मन भर जाता था और उनके हृदय को भोजन मिल जाता था। अंतिम प्रश्न है, ये ऑब्जेक्टिव टाइप है, विकल्प वाला प्रश्न है कि गया ने हीरा मोती को दोनों बार सूखा भूसा खाने के लिए दिया क्योंकि पहला ऑप्शन है गया पराये बैलों पर अधिक खर्च नहीं करना चाहता था, ये बिल्कुल नहीं हो सकता। और दूसरा, गरीबी के कारण खली आदि खरीदना उसके बस की बात नहीं ना थी, नहीं गया बिल्कुल भी गरीब नहीं था। तो ये दोनों ऑप्शन गलत हैं कि अधिक खर्च नहीं करना चाहता था, ऐसा कुछ नहीं कि उसके पास तो पहले से बैल थे तो उसके पास ये सब जैसे की चीज़ों की कमी नहीं थी, तो ये तो आर्थिक मुद्दा था ही नहीं। और दूसरा तीसरा है वह हीरा मोती के व्यवहार से दुखी था। हाँ, ये बात जिस तरह से बैलों ने उसे परेशान किया था तो वो उसके व्यवहार से दुखी था, ये ऑप्शन सही है। और चौथा ऑप्शन है उसे खली आदि सामग्री की जानकारी नहीं थी, ये गलत बात है क्योंकि किसान को तो इन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी थी। तो ये पाठ का प्रश्नोत्तर है। मुझे लगता है कि आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपको कुछ दिक्कत होगी तो आप हमें सूचित कीजिएगा और हम उसका निराकरण करने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।